Hello students, myself Rahul Mishra, team botany CLC Sikar. आज हम यहाँ डिस्कस करेंगे test series, minor test series का एट्थ नंबर का पेपर, जिसमें हम BOTANY सब्जेक्ट डिस्कस करेंगे, जिसका टॉपिक था प्लांट फिजियोलॉजी फर्स्ट, यानी कि इसके अंदर इंक्लूड है ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स। तो यहाँ हम डिस्कस करते हैं 136 से। तो देखिए question number 136, the only means of gaseous movement within plant body is, यानी कि पादप शरीर में गैसीय विनिमय का या गैसीय गति का एक अकेला साधन है। तो किसके द्वारा गैसीय विनिमय होता है प्लांट बॉडी के अंदर? तो उसका आंसर आता है डिफ्यूजन, यानी कि डिफ्यूजन या विसरण ही वो अकेला माध्यम है जिसके द्वारा पादप शरीर के अंदर गैसीय आदान प्रदान होता है। ठीक है, तो इसका आंसर जाएगा सेकंड। नेक्स्ट यहां हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन 137, पोरिन्स आर, यानी कि जो पोरिन्स हैं वो क्या हैं? तो देखिए फर्स्ट सम लिपिड मॉलिक्यूल्स, पहले ही गलत हो गया क्योंकि ये लिपिड मॉलिक्यूल नहीं होता पोरिन्स, तो यहाँ पर लिपिड अणु नहीं है। दूसरा अगर हम ऑप्शन देखें small pores in lipid bilayer, सबसे पहली बात यहाँ पर स्मॉल पोर्स नहीं होते, ये लार्ज पोर्स होते हैं। तो यहाँ पर देखिए छोटे छिद्र गलत है, तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन भी यहाँ गलत हो जाता है। थर्ड देखिए large pores in outer membrane of semi autonomous cell organelles, यानी कि जो अर्ध स्वायत्तशासी कोशिकांग है उनकी बाहरी झिल्ली में बड़े छिद्र, तो इसमें जो आंसर जाएगा वो है थर्ड, यानी कि ये जो पोरिन्स हैं वो बड़े छिद्र होते हैं जो सेमी ऑटोनॉमस सेल ऑर्गेनेल जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट की बाहरी झिल्ली पर पाए जाते हैं। तो correct answer is third. Next यहां हम अगर देखें 138, select correct one with respect to girdling experiment, यानी कि जो वलय प्रयोग है उस वलय प्रयोग के संदर्भ में एक हमें सत्य कथन को चुनना है। तो देखिए यहाँ पर वेरी कॉम्प्लेक्स एक्सपेरिमेंट रॉन्ग हो गया, क्योंकि आप जब एनसीईआरटी पढ़ेंगे वहां क्लियर दे रखा होगा कि इट इज सिंपल एक्सपेरिमेंट, तो यहाँ पर ये लिख रखा है कि ये बहुत जटिल प्रयोग है, इसकी वजह से पहला ऑप्शन यहाँ गलत हो जाता है। सेकंड देखिए ring of bark removed up to the depth of phloem before secondary growth, आपको पता है कि बिना सेकेंडरी ग्रोथ के बार्क नहीं बन सकती, तो यहाँ पर सेकेंडरी ग्रोथ से पहले बार्क नहीं होगी, इसीलिए यहाँ पर ये आंसर भी गलत जाता है। तो ध्यान रखना द्वितीयक वृद्धि से पहले छाल का निर्माण नहीं होगा, तो इसीलिए यहाँ पर ये सेकंड ऑप्शन क्या है, गलत है। थर्ड देखिए root will die first due to absence of downward movement of food, बिल्कुल राइट है। यहाँ पर अगर हम देखें तो ये आपने गिर्डलिंग एक्सपेरिमेंट में पढ़ा होगा कि यहाँ पर हम क्या करते हैं, ये जो प्लांट है, इस प्लांट में हम फ्लोएम की डेप्थ तक क्या करते हैं, एक रिंग काट देते हैं, रिंग के फॉर्म में या वलय। इसके कारण क्या होता है, ये जो डाउनवर्ड मूवमेंट है, लीफ से लेकर डाउनवर्ड मूवमेंट में जो फूड का मूवमेंट होता है वो स्टॉप हो जाता है। इसकी वजह से रूट के पास फूड नहीं पहुंच पाता और धीरे-धीरे ये जो रूट होती है वो सबसे पहले क्या होता है, इसकी डेथ हो जाती है। बाद में फिर अपर पार्ट भी क्या होगा, रिंग से ऊपर वाला पार्ट भी डेड हो जाएगा। तो इसमें ये करेक्ट आंसर आएगा थर्ड, यानी कि भोजन के नीचे की तरफ गमन की अनुपस्थिति के कारण जड़ पहले मृत हो जाती है। Answer third. Next 139, transpiration, वाष्पोत्सर्जन। तो देखिए वाष्पोत्सर्जन is evaporative loss of water only by stomata. अब ध्यान रखना यहाँ लिख रखा है कि ओनली बाय स्टोमेटा, ये गलत है क्योंकि आप पढ़ चुके हो कि यहाँ पर जो ट्रांसपिरेशन होता है या वाष्पोत्सर्जन होता है वो रंध्र के साथ साथ कुछ अन्य, अ, संरचनाओं द्वारा भी होता है, यानी कि पादप की सतह द्वारा होता है, तो ये गलत है। सेकंड देखिए, is loss of water in the form of vapour and droplet, ये भी रॉन्ग हो गया क्योंकि इसमें ओनली किसका वेपर तो राइट था लेकिन ड्रॉपलेट की वजह से ये रॉन्ग हो गया। तो ध्यान रखना वाष्पोत्सर्जन में बूंदों के रूप में जल की हानि नहीं होती है। थर्ड देखिए, अकर्स ऑलवेज डे टाइम, ये भी रॉन्ग है क्योंकि ये जो वाष्पोत्सर्जन है डे और नाइट दोनों में हो सकता है, ये रॉन्ग हो गया, दिन के समय ही होता है हमेशा, गलत है। फोर्थ देखिए, is affected by number of open stomata, ये राइट है। तो यहाँ पर खुले रंध्रों की संख्या या ओपन स्टोमेटा की संख्या जितनी ज्यादा होगी वाष्पोत्सर्जन उतना ज्यादा होगा। खुले स्टोमेटा कम होंगे, ओपन स्टोमेटा कम होंगे, वाष्पोत्सर्जन भी कैसा होगा, कम होगा। तो इसीलिए करेक्ट आंसर क्या जाएगा इसका, फोर। नेक्स्ट यहां हम डिस्कस करते हैं 140, which one of the following is incorrect statement, यानी कि इसमें से कौन सा एक असत्य कथन है जो हमें चुनना है। तो देखिए पहला, transport over longer distance proceed through vascular system, बिल्कुल राइट है। आपको पता है कि लॉन्गर डिस्टेंस के लिए जो ट्रांसपोर्टेशन होता है वो vascular system like xylem and phloem के थ्रू होता है, ठीक है। तो ध्यान रखना लंबी दूरी का परिवहन संवहन तंत्र द्वारा होता है, ये बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। सेकंड देखिए, in rooted plant transport in xylem is unidirectional, यानी कि मूलीय पादपों में जाइलम में परिवहन एक दिशीय होता है, बिल्कुल राइट है। आपको पता है अगर हम रूटेड प्लांट्स की बात करें तो रूटेड प्लांट्स में जो वाटर और मिनरल्स है वो सॉइल से एब्जॉर्ब होकर कहाँ की तरफ मूव करते हैं, रूट से अपर पार्ट की तरफ, यानी कि यूनिडायरेक्शनल मैनर में, तो ये भी राइट हुआ सेकंड।
थर्ड देखिए, organic and mineral nutrients undergo multi directional transport, ये भी राइट है। तो अगर हम ऑर्गेनिक यानी कि कार्बनिक और खनिज पोषकों के ट्रांसपोर्टेशन की बात करें तो कैसा होता है, मल्टी डायरेक्शनल वे में होता है। फोर्थ देखिए, short distance transport involve bulk flow. यहां ध्यान रखना शॉर्ट डिस्टेंस में बल्क फ्लो यूज नहीं होता, इसीलिए हमारा जो करेक्ट आंसर जाएगा इस क्वेश्चन का वो कौन सा होगा, फोर्थ। तो ध्यान रखना कम दूरी का जो परिवहन है वो थोक प्रवाह के द्वारा नहीं होता, ये लॉन्ग डिस्टेंस के लिए आता है। तो इसमें करेक्ट आंसर आएगा फोर। तो यहाँ 141 हम डिस्कस करते हैं। आप देख रहे हो यहाँ पर दो चैम्बर आपको दे रखे हैं ए एंड बी। तो यहाँ पर अगर हम ए और बी में देखें आपको सॉल्यूट और सॉल्वेंट बता रखा है। यहाँ पर अगर आप देखें थोड़े से सर्कल आपको बता रखे हैं, ये सॉल्यूट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो ए में सॉल्यूट ज्यादा है, बी में सॉल्यूट कम है, तो बाकी रेस्ट ऑफ जो बचा वो क्या होगा, सॉल्वेंट। तो इस केस में इन दोनों चैम्बर से रिलेटेड अगर हम देखें करेक्ट ऑप्शन हमें चूज करना है। तो पहला देखिए, psi S is equal in both A and B. अगर हम साई एस की बात करें तो दोनों में इक्वल नहीं होगा, क्योंकि जहां सॉल्यूट ज्यादा होता है वहां पर साई एस की वैल्यू कैसी होगी, मोर निगेटिव होगी। तो यहां पर साई एस कैसा होगा, psi S equal to more negative, जबकि यहां पर साई एस कैसा होगा, लेस निगेटिव। ठीक है, तो इस केस में आप देख रहे हो इक्वल नहीं हो सकते। सेकंड देखिए, psi W is low in B, तो आप देख रहे हो यहाँ पर लेस निगेटिव है तो यहाँ पर लो नहीं है, तो साई डब्ल्यू की वैल्यू यहाँ पर ज्यादा होगी, तो इस केस में ये भी नहीं आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो ए और बी दोनों के साई एस इक्वल नहीं है। इसके अलावा अगर हम देखें जो बी है, बी चैम्बर में साई डब्ल्यू का मान निम्न नहीं होगा, बल्कि कैसा होगा, ज्यादा होगा, तो ये भी नहीं होगा। थर्ड देखिए, psi S is high in B, तो लेस निगेटिव, यहाँ पर बी में लेस निगेटिव है, तो इसीलिए साई एस की वैल्यू दोनों में कितनी, किसकी ज्यादा होगी, बी की। तो आंसर क्या आएगा, थर्ड, यानी कि बी में साई एस कैसा है, उच्च है, तो आंसर आएगा third. Psi S is equal in both A and B, psi W is equal in both A and B, ये भी रॉन्ग है क्योंकि दोनों में साई डब्ल्यू इक्वल नहीं होंगे, तो आंसर आएगा थर्ड। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं 142, When sucrose loading occurs in phloem sieve tube, water in adjacent xylem moves into sieve tube by। तो यहां पर अगर हम देखें, जैसे ही ये मान लीजिए क्या है, सीव ट्यूब है, और यहाँ पर सीव ट्यूब के पास में क्या रहती है, कंपेनियन सेल। तो यहाँ पर जो बगल में जो सेल है उस सेल से अगर हम देखें, मान लीजिए ये सेल है, इसमें फूड मटेरियल का फॉर्मेशन हुआ फोटोसिंथेसिस के थ्रू, तो ये जो फूड मटेरियल है इसका ट्रांसलोकेशन कहाँ होगा, सबसे पहले कंपेनियन सेल में, और कंपेनियन सेल से लोडिंग होगी कहाँ, सीव ट्यूब में। तो जैसे ही सीव ट्यूब में लोडिंग होती है बगल में क्या प्रेजेंट होता है, जाइलम। और जैसे ही सीव ट्यूब में लोडिंग होती है जाइलम से वाटर कहाँ मूव करने लगता है, सीव ट्यूब में। अब यहाँ जब सीव ट्यूब में जाएगा तो सीव ट्यूब में लिविंग सेल है, वो क्या प्रेजेंट होगा, मेम्ब्रेन। तो मेम्ब्रेन को क्रॉस करके जाएगा, यानी कि आंसर क्या आएगा, ऑस्मोसिस सेकंड। ठीक है, तो ध्यान रखना परासरण द्वारा मूवमेंट करेगा। Next 143, when two types of molecule moves together in opposite direction called. अगर दो टाइप के मॉलिक्यूल मेम्ब्रेन से होकर यहाँ पर अगर क्या करें, अपोजिट डायरेक्शन में मूव करते हैं, जैसे ये मान लीजिए मेम्ब्रेन में प्रोटीन प्रेजेंट है और यहाँ से होकर वन टाइप ए और दूसरा टाइप का बी, दोनों क्या है, एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, तो इस टाइप के मूवमेंट को हम क्या बोलते हैं, एंटीपोर्ट। तो इसमें आंसर आएगा second. Next 144, source and sink are reverse depending on, यानी कि स्रोत एंड सिंक किसके आधार पर परिवर्तित हो सकते हैं। तो अगर हम सोर्स की बात करें, सोर्स प्लांट के वे पार्ट होते हैं जहां पर फूड मटेरियल का सिंथेसिस होता है, और सिंक वे पार्ट होते हैं जहां पर फूड मटेरियल का यूज होना होता है या स्टोर होना होता है। तो इस केस में अगर हम देखें सोर्स और सिंक रिवर्स हो सकते हैं, ये दो बेसिस पर हो सकते हैं, फर्स्ट प्लांट की नीड के बेस पर और दूसरा है सीजन के बेस पर। तो ध्यान रखना यहाँ पर सीजन और प्लांट्स की नीड के बेस पर होता है, इसीलिए जो हमारा करेक्ट आंसर जाएगा वो है 4, फर्स्ट एंड सेकंड, मौसम और पादप की जरूरत के हिसाब से होता है। ठीक है, नेक्स्ट इसमें हम डिस्कस करेंगे 145, plant hormones are translocate through. अब देखिए प्लांट हार्मोन का अगर हम स्थानांतरण या ट्रांसलोकेशन की बात करें तो plant hormones xylem and phloem दोनों के थ्रू ही क्या करते हैं, ट्रांसलोकेशन शो करते हैं। आपने एनसीईआरटी में क्लियर लिख रखा है, जब आप जाइलम सेप की बात करोगे तो वहां पर हार्मोन्स भी ट्रांसपोर्टेड होते हैं, और इसी तरह जब आप फ्लोएम सेप की बात करोगे वहां पर भी क्लियर दे रखा है कि हार्मोन्स वहां पर, अ, ज-, फ्लोएम सेप के थ्रू भी ट्रांसपोर्ट होते हैं। इसीलिए करेक्ट आंसर क्या जाएगा 145 का third, phloem and xylem. Next 146, small amount of phosphorus sulphur and large amount of nitrogen यानी कि फास्फोरस सल्फर की कम मात्रा और नाइट्रोजन की अधिक मात्रा निम्न रूपों में स्थानांतरित होती है क्रमशः अगर हम देखें रिस्पेक्टिवली। तो देखिए small amount of phosphorus sulphur का जब ट्रांसलोकेशन होता है तो वो ऑर्गेनिक फॉर्म में होता है। किस फॉर्म में? ऑर्गेनिक। और अगर हम लार्ज अमाउंट ऑफ नाइट्रोजन की बात करें तो नाइट्रोजन का जो ट्रांसलोकेशन है वो लार्ज अमाउंट में किस फॉर्म में होता है? ऑर्गेनिक फॉर्म में। जबकि इसका स्मॉल अमाउंट जो होता है वो इनऑर्गेनिक फॉर्म में होता है। यहां अगर हम ऑर्गेनिक फॉर्म की बात करें लाइक एमिनो एसिड के फॉर्म में, किस फॉर्म में? एमिनो एसिड्स के फॉर्म में। तो इसीलिए करेक्ट आंसर क्या आएगा? ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक। ठीक है, तो ध्यान रखना कार्बनिक एंड कार्बनिक। नेक्स्ट 147, पोरिन्स आर। अगर हम पोरिन्स देखें तो पोरिन्स क्या है? तो देखिए पहला outer membrane of plasmid are found in, कहां प्रेजेंट होते हैं? तो ये outer membrane of plasmid, plasmid तो रॉन्ग है क्योंकि प्लाज्मिड में कोई मेम्ब्रेन होती नहीं है। सेकंड देखिए inner membrane of plastid wrong हो गया क्योंकि प्लास्टिड की इनर मेम्ब्रेन नहीं आउटर मेम्ब्रेन पर प्रेजेंट होते हैं पोरिन्स। तो आउटर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया ये बिल्कुल राइट है, माइटोकॉन्ड्रिया की आउटर मेम्ब्रेन में पोरिन्स प्रेजेंट है जिसकी वजह से आउटर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया कैसी होती है? ज्यादा परमिएबल होती है। ठीक है, तो इसीलिए माइटोकॉन्ड्रिया की बाहरी झिल्ली में पाए जाते हैं porins. Plasma membrane of plant cell wrong है, ये भी प्ला-, प्लांट सेल की प्लाज्मा मेम्ब्रेन में नहीं है। तो करेक्ट आंसर क्या जाएगा हमारा? Third answer. नेक्स्ट आता है a mustard plant absorb water equal to its own weight. अगर हम देखें यहां पर जो मस्टर्ड प्लांट है वो अपने भार के बराबर जो वाटर है या जल है उसका अवशोषण कितने घंटों में कर लेता है? तो इसका करेक्ट आंसर है एनसीईआरटी बेस है, वहां आप पढ़ोगे तो क्लियर लिख रखा है 5 आवर्स, यानी कि 5 घंटों में ही वो अपने वजन के बराबर जल का अवशोषण कर लेता है। ठीक है, आंसर आएगा सेकंड। नेक्स्ट पंप्स आर, तो यहाँ देखिए पंप की बात कर रखी है, यानी कि जो आपने ट्रांसपोर्टेशन में पढ़ा होगा तो एक्टिव ट्रांसपोर्ट में आता है पंप। तो पंप क्या है? प्रोटीन मॉलिक्यूल्स होते हैं जो क्या करते हैं, एनर्जी का यूज करके मॉलिक्यूल्स को लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन की तरफ मूव कराते हैं। जैसे मान लीजिए मॉलिक्यू-, ये प्रोटीन है जो मेम्ब्रेन में प्रेजेंट है, यहाँ किसी मॉलिक्यूल की कंसंट्रेशन कम है, दूसरी तरफ कंसंट्रेशन कैसी है, ज्यादा है। तो इस केस में मॉलिक्यूल्स का मूवमेंट लो टू हाई की तरफ होगा with the use of energy और एटीपी।
और ये ब्रेक होकर किसमें कन्वर्ट होगा, एडीपी प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट में। तो ये कौन करता है, प्रोटीन कर रहा है। इसी प्रोटीन को हम क्या बोल रहे हैं, पंप। तो देखिए pump is protein that not use energy, wrong हो गया, जबकि हम देख रहे हैं क्या कर रहा है, ये एटीपी का यूज करता है। लिपिड रॉन्ग हो गया क्योंकि लिपिड नहीं प्रोटीन होता है। Protein that use energy, answer क्या आएगा, थर्ड। तो ध्यान रखना पंप एक प्रोटीन है जो ऊर्जा का उपयोग करती है, किसके लिए, पदार्थों के परिवहन या स्थानांतरण के लिए। आंसर आएगा third. Next 150, which one not include in highly selective nature of transport protein, यानी कि परिवहन प्रोटीन की उच्च चयनात्मक प्रकृति के अंतर्गत अगर हम देखें निम्न में से किस एक को सम्मिलित नहीं किया गया है। तो जब आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो हाई सिलेक्टिव नेचर जो है इसके अंतर्गत सैचुरेशन भी आता है, इसके अलावा रिस्पॉन्ड टू इनहिबिटर्स भी आता है, इसके अलावा हार्मोनल कंट्रोल भी आता है, लेकिन ये अपहिल ट्रांसपोर्ट नहीं आता। इसीलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर जाएगा वो कौन सा जाएगा, 4। ध्यान रखना इसका आंसर आएगा 4, क्योंकि संतृप्तता, निरोधकों के प्रति अनुक्रिया और हार्मोनीय नियंत्रण ये सब किसके कैरेक्टर हैं, उच्च चयनात्मक या हाई सिलेक्टिविटी के अंतर्गत सम्मिलित होते हैं। क्लियर एनसीईआरटी ने दे रखा है। Next 151, water potential of pure water is, शुद्ध जल का जल विभव होता है। तो अगर हम जल विभव की बात करें, आपको पता है जहां पर जल के अणुओं की सांद्रता या वाटर मॉलिक्यूल्स की कंसंट्रेशन जितनी ज्यादा होगी, तो वाटर कंसंट्रेशन जहां ज्यादा होगी वहां पर वाटर पोटेंशियल ज्यादा होता है और जल के अणुओं की जो काइनेटिक एनर्जी होती है या आप कह सकते हो गतिज ऊर्जा, वो ज्यादा होती है। और गतिज ऊर्जा जहां ज्यादा होगी जल विभव या वाटर पोटेंशियल भी कैसा होता है, ज्यादा होता है। अब इसका मतलब जहां पर वाटर कंसंट्रेशन ज्यादा है, तो अगर हमने 100% वाटर यानी कि प्योर वाटर अगर ले रखा है तो उसका वाटर पोटेंशियल भी कैसा होगा, मैक्सिमम होगा। ठीक है, कितना होगा, मैक्सिमम। तो इसीलिए अगर हम देखें water potential of pure water कैसा होगा, ग्रेटर, या आप कह सकते हो मैक्सिमम होता है। ठीक है, तो सबसे अधिक यही होगा, तो आंसर आएगा थर्ड।
Next, if some solute is dissolve in pure water then what happened, यानी कि अगर शुद्ध जल में हम कुछ विलेय अणुओं को घोल दें तो क्या होगा। सबसे पहला देखिए इसमें option, number of free water molecules increase, wrong है, क्योंकि आप जैसे ही वाटर के अंदर सम सॉल्यूट को डिसॉल्व करोगे तो सॉल्यूट वाटर के साथ बाइंड होगा, यानी कि फ्री वाटर मॉलिक्यूल की कंसंट्रेशन इंक्रीज नहीं बल्कि क्या होगी, डिक्रीज होती जाएगी। तो ध्यान रखना, मुक्त जल के अणुओं की संख्या बढ़ेगी नहीं बल्कि घट जाएगी। सेकंड देखिए, free energy of water increase, ये भी रॉन्ग है। अभी हमने देखा तो जितने जल के अणु चूंकि किसके साथ, सॉल्यूट के साथ बाइंड कर जाएंगे तो फ्री वाटर मॉलिक्यूल्स की कंसंट्रेशन कम होगी, यानी कि फ्री एनर्जी ऑफ वाटर क्या हो जाएगी, इंक्रीज नहीं बल्कि कैसी होगी, डिक्रीज होगी। तो जल के अणुओं की मुक्त ऊर्जा घटेगी। थर्ड देखिए, कंसंट्रेशन ऑफ वाटर डिक्रीज, बिल्कुल सही है। अगर हम वाटर की कंसंट्रेशन की बात करें तो आप सॉल्यूट ऐड करोगे तो उसके रिस्पेक्ट में यहाँ पर जो वाटर की कंसंट्रेशन है वो कैसी होती चली जाएगी, डिक्रीज होती चली जाएगी, यानी कि जल की सांद्रता घट जाएगी, कम हो जाएगी। तो ये राइट आंसर है। DPD of pure water decrease, wrong है, ठीक है। अगर हम जैसे जैसे सॉल्यूट ऐड करते हैं डीपी की वैल्यू, डीपीडी की वैल्यू बढ़ती जाती है, जबकि यहाँ बोला है डिक्रीज होती जाएगी, तो ये रॉन्ग है। आंसर आएगा थर्ड, यानी कि जल की सांद्रता कम हो जाती है। Next 153, if pressure greater than atmospheric pressure applied to pure water its water potential. तो देखिए आपको पता है अगर हम साई डब्ल्यू की बात करें तो साई डब्ल्यू साई पी के भी क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो इस केस में यहाँ पर प्रेशर भी क्या करता है, इसको अफेक्ट करता है। तो इस केस में अगर आप एटमॉस्फेरिक प्रेशर से ज्यादा प्रेशर अगर लगाओगे तो प्योर वाटर का जो वाटर पोटेंशियल है वो क्या होगा, इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो इसीलिए शुद्ध जल का जल विभव बढ़ जाएगा यदि वायुमंडलीय दाब से अधिक दाब हम लगा देते हैं। आंसर आएगा third. Next, a cell is reduce in size, shrink when placing in a salt solution, the solution is. आपको क्लियर यहां बोल रखा है कि एक सेल को हमने कहां रख दिया, एक ऐसे साल्ट सॉल्यूशन में रख दिया जिसमें रखने पर ये जो सेल है वो क्या कर रही है, श्रिंक कर जा रही है, सिकुड़ रही है। तो इस केस में ये जो बाहरी विलयन है, आउटर सॉल्यूशन है, वो कैसा होगा सेल के रिस्पेक्ट में। तो आपको पता है वाटर मॉलिक्यूल्स कहाँ जा रहा है, सेल से बाहर। तो इस केस में आउटर सॉल्यूशन कैसा होगा, हाइपरटोनिक होगा, अति परासरी विलयन होगा। तो इसीलिए आंसर क्या आएगा, सेकंड।
Next 155, when a cell is fully turgid which of the following will be zero, यानी कि जब एक कोशिका पूर्ण रूप से स्फीत हो जाती है तो इसमें से किस एक की वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो। तो यहाँ पर अगर हम देखें फर्स्ट आता है टर्गर प्रेशर, तो अगर हम पूर्ण स्फीत कोशिका की बात करें तो वहां पर टर्गर प्रेशर ज्यादा होता है, यहाँ पर जीरो नहीं होता। और टर्गर और वॉल प्रेशर बराबर होते हैं तो इस केस में इसकी भी वैल्यू जीरो नहीं होगी, तो यानी कि स्फीति दाब और भित्ति दाब की वैल्यू शून्य नहीं होगी। दूसरा अगर हम देखें यहाँ पर नेक्स्ट ऑस्मोटिक प्रेशर, तो वहां पर सॉल्यूट प्रेजेंस की वजह से ऑस्मोटिक प्रेशर की वैल्यू भी जीरो नहीं होती। लेकिन अगर हम सक्शन प्रेशर की बात करें, इसी सक्शन प्रेशर को हम दूसरा नाम बोलते हैं क्या, डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट। क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट। तो जब पूर्ण रूप से स्फीत हो चुकी है, टर्जिड हो चुकी है, तो इस केस में कोशिका को अब वाटर की रिक्वायरमेंट नहीं है, यानी कि डीपीडी की वैल्यू कैसी हो जाएगी, जीरो। तो आंसर आएगा फोर, यानी कि चूषण दाब। Next 156, during rainy season wooden doors generally swells up due to, यानी कि वर्षा ऋतु के दौरान लकड़ी के जो दरवाजे हैं वो किस प्रक्रिया के कारण फूल जाते हैं। क्लियर अगर आप एनसीईआरटी पढ़ें क्लियर दे रखा है, इम्बाइबिशन या अंतः शोषण के कारण ये प्रक्रिया होती है। आंसर आएगा सेकंड। नेक्स्ट देखिए, transpiration in plants will be lowest when. अब पादपों में अगर हम वाष्पोत्सर्जन की बात करें तो यह निम्नतम कब होगा। अब देखिए पहला पॉइंट, ह्यूमिडिटी हाई होगी, यानी कि वातावरण में आर्द्रता कैसी है, बहुत उच्च है। तो यहाँ पर अगर हम देखें मेन जो फैक्टर है जो वाष्पोत्सर्जन को अफेक्ट करता है या प्रभावित करता है वो कौन सा होता है, ह्यूमिडिटी या आर्द्रता। और यहाँ अगर वातावरण में ह्यूमिडिटी ज्यादा है तो ये मेन फैक्टर है जो वा-, वाष्पोत्सर्जन को अफेक्ट करेगा। ह्यूमिडिटी ज्यादा तो वाष्पोत्सर्जन कैसा हो जाएगा, कम रहेगा। तो आंसर जाएगा कौन सा, फर्स्ट। अब नेक्स्ट देख लीजिए इसमें हाई विंड वेलोसिटी, अगर आप जैसे जैसे विंड वेलोसिटी बढ़ती है जो ट्रांसपिरेशन की रेट है वो भी बढ़ती है। तो यहाँ पर लोएस्ट पूछा है तो ये भी नहीं होगा, यानी कि वायु वेग उच्च हो तब नहीं होगा। There is excess of water in the soil, अगर सॉइल में ज्यादा वाटर अवेलेबल है तो इस केस में प्लांट में ट्रांसपिरेशन की रेट बढ़ जाती है क्योंकि एब्जॉर्प्शन ज्यादा होने लगता है, तो ये भी नहीं है। Environment conditions are very dry, अगर कंडीशंस ड्राई हैं तो इस केस में जो, अ, वाष्पोत्सर्जन या ट्रांसपिरेशन है वो ज्यादा होगा, तो यहाँ आंसर सही करेक्ट जाएगा फर्स्ट।
158, which of the following wall of guard cells is thick and elastic. तो अगर हम गार्ड सेल्स की बात करें तो यहाँ पर गार्ड सेल्स इसके पास में प्रेजेंट होती हैं सब्सिडरी सेल्स। तो गार्ड सेल्स की जो वॉल या भित्ति होती है स्टोमेटल पोर या रंध्रीय छिद्र की तरफ वो कैसी होती है, थिक एंड इलास्टिक होती है। तो यहाँ पर ये इनर वॉल है, जबकि ये वाली कौन सी है, आउटर वॉल है। तो देखिए इनर वॉल बिल्कुल राइट है, ये इसको हमने क्या बोला था, इनर वॉल, जबकि ये किस ट-, कौन सी वॉल है, आउटर वॉल। तो अब देखिए इनर वॉल रही सही है, wall present towards subsidiary cells, ये क्या है, सब्सिडरी सेल्स। तो आप देख रहे हो वॉल जो कहां प्रेजेंट है, सब्सिडरी सेल्स के पास प्रेजेंट है, वो थिक एंड इलास्टिक होती है, रॉन्ग हो गया ये। थर्ड देखिए आउटर वॉल, इसी को हम क्या बोल रहे हैं, आउटर वॉल, ये भी नहीं है। ऑल ऑफ एबव, ये भी नहीं है। आंसर क्या जाएगा, फर्स्ट, यानी कि रक्षक कोशिका की जो भित्ति, आंतरिक भित्ति होगी वही कैसी होती है, मोटी और प्रत्यास्थ होती है। Next 159, which type of transpiration is more common, कौन सा वाष्पोत्सर्जन सबसे सामान्य होता है। अगर हम वाष्पोत्सर्जन के टाइप की बात करें तो यहाँ पर कई प्रकार का होता है, जिसमें मोस्ट जो कॉमन आता है वो है स्टोमेटा या रंध्रीय वाष्पोत्सर्जन, क्योंकि सबसे ज्यादा वाष्पोत्सर्जन पत्तियों में उपस्थित रंध्र द्वारा होता है। तो आंसर आएगा सेकंड, रंध्रीय या stomatal transpiration. Next 160, all of the purpose of transpiration except, यानी कि किस एक को छोड़कर सभी वाष्पोत्सर्जन के कारण है। तो देखिए पहला, create transpiration pull for absorption, बिल्कुल राइट है। अगर हम ट्रांसपिरेशन की बात करें, ट्रांसपिरेशन क्यों होता है, क्योंकि इससे एक पुलिंग फोर्स जनरेट होता है, जिससे क्या होता है, जो वाटर एंड मिनरल्स है उनके एब्जॉर्प्शन में हेल्प होती है, तो ये बिल्कुल राइट है, एनसीईआरटी बेस है। कूलिंग द लीफ सरफेस बिल्कुल राइट है, क्योंकि इसी के कारण पत्ती की जो सतह है वो कैसी होती है, ठंडी बनी रहती है। नेक्स्ट देखिए रैपिड एसेंट ऑफ सैप, ये भी इसके कारण होता है। तीव्र रूप से रस का आरोहण, ये भी सही है। तो फोर्थ देखिए maintains the shape of plant by keeping cell flaccid, ध्यान रखना ये स्लत बनाकर पादप के आकार को नियमित नहीं करती। आप जब एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो वहां क्लियर दे रखा है कि ये फ्लैसिड ना कर कर कैसा है, प्लांट की सेल्स को टर्जिड बनाकर जो प्लांट है उसमें शेप को मेंटेन करके रखती है। तो फ्लैसिड की वजह से ये आंसर, ये ऑप्शन कैसा हो गया, रॉन्ग हो गया। और पूछा क्या था, एक्सेप्ट, तो आंसर आ जाएगा फोर। ठीक है, तो ध्यान रखना कोशिका को श्लथ नहीं बल्कि स्फीत बनाकर पादप के आकार को नियमित किया जाता है। 161, the process of the escape of liquid from the tip of uninjured leaf is called, यानी कि पत्तियों में जो अक्षतिग्रस्त शीर्ष भाग है उनसे जल का तरल के रूप में या तरल का बाहर निकलने की जो प्रक्रिया है उसको क्या कहते हैं। तो क्लियर आपको पता है कि प्लांट में, खासकर हर्बेसियस प्लांट में अगर हम देखें जो लीफ है उन लीफ के टिप पार्ट से वाटर का ड्रॉपलेट के फॉर्म में जब रिलीज होता है तो इसको हम बोलते हैं क्या, गटेशन, या आप कह सकते हो बिंदु स्राव। तो इसका करेक्ट आंसर आएगा बिंदु स्राव या guttation. Next 162, when stem of herbaceous plant is cut solution ooze out, this is due to, यानी कि जब एक शाकीय पादप के तने को काटा जाता है तो विलयन का बाहर निकलना किसके कारण आता होता है। तो अगर हम देखें एक हर्बेसियस प्लांट है जिसमें वाटर का एब्जॉर्प्शन हो रहा था, हमने क्या किया, यहाँ से प्लांट को कट किया, तो जब कट करेंगे, कट करने के बाद इसका जो कट स्टेम है वहां से कुछ वाटर मॉलिक्यूल्स क्या होता है, नीचे की तरफ आता है। तो ये किसके कारण होता है, ये होता है रूट प्रेशर के कारण, क्योंकि रूट क्या करती है, वाटर को एब्जॉर्ब करके अपर साइड में उसको ट्रांसपोर्ट कराती है, जिसके कारण एक प्रेशर जनरेट होता है, इसी को हम बोलते हैं क्या, रूट प्रेशर। तो आंसर आएगा थर्ड, मूल दाब के कारण। 163, हाइडेथोट्स ओपन ड्यूरिंग, अगर हम हाइडेथोट्स या जल रंध्र की बात करें तो ये खुलते हैं, कब खुलते हैं? तो देखिए अगर हम जल रंध्र की बात करें ये कभी नहीं खुलते, क्योंकि ये ऑलवेज ओपन कंडीशन में रहते हैं, तो इनका खुलना और बंद होना कोई रेगुलेट नहीं होता, ये हमेशा खुले रहते हैं, इ-, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर जो जाएगा वो है फोर्थ, हमेशा खुले रहते हैं। Next 164, water release during guttation, तो वाटर जो गटेशन के टाइम पर या बिंदु स्राव के दौरान निकलता है वो वाटर कैसा होता है। यहां अगर हम देखें प्योर वाटर रॉन्ग है, क्योंकि यहां पर जब आप देखोगे गटेशन के टाइम पर लीफ की टिप से जो वाटर ड्रॉपलेट के फॉर्म में निकलता है, इसमें वाटर के साथ साथ यहाँ पर सम इनऑर्गेनिक कंटेंट भी प्रेजेंट होते हैं, प्लस इनऑर्गेनिक कंटेंट, तो वाटर विथ डिसॉल्व साल्ट्स, ये बिल्कुल राइट है। सॉल्यूशन ऑफ हार्मोन्स रॉन्ग है क्योंकि इसमें हार्मोन्स नहीं होते, हार्मोन का विलयन नहीं होता ये। फोर्थ देखिए कंडेंस वाटर वेपर रॉन्ग है, यहां पर करेक्ट आंसर जाएगा सेकंड, यानी कि घुले हुए लवण सहित जल। नेक्स्ट 165 डिफ्यूजन is a, तो यहां पर अगर हम देखें डिफ्यूजन किस टाइप की प्रोसेस होती है, स्लो प्रोसेस होती है, फास्ट नहीं होती। And is not depends on, तो यहां पर slow not depends on living system. अगर आप एनसीईआरटी बेस पर देखें तो बिल्कुल एनसीईआरटी बेस क्वेश्चन है यहाँ पर, तो इसका करेक्ट आंसर क्या आएगा, थर्ड, यानी कि एक स्लो प्रोसेस है और लिविंग सिस्टम पर ये डिपेंड नहीं करती। ठीक है, तो विसरण एक धीमी प्रक्रिया है जो निर्भर नहीं करती किस पर, जीवित तंत्र पर, तो आंसर आएगा third. 166 water will move from the root hairs through cortex and xylem if the water potential of root hairs, cortex and xylem are respectively, यानी कि वाटर जो मूवमेंट होगा वो रूट हेयर्स से जाइलम तक, लेकिन कब होगा, जब रूट हेयर्स और कॉर्टेक्स एंड जाइलम का जो वाटर पोटेंशियल है वो कितना होगा, तो आपको वो बताना है। तो यहां अगर हम देखें, अगर रूट हेयर्स से अगर कॉर्टेक्स और कॉर्टेक्स से लेकर जाइलम तक वाटर का अगर मूवमेंट होना है तो इस केस में यहाँ पर वाटर पोटेंशियल रूट हेयर्स में ज्यादा होना चाहिए, उससे कम कॉर्टेक्स में, उससे कम जाइलम में होना चाहिए। तो आप देख लीजिए सबसे ज्यादा वाटर पोटेंशियल जीरो, उसके बाद माइनस वन, माइनस टू, तो करेक्ट आंसर क्या आएगा इसमें, second. 167 which one of following statements is not correct, यानी कि इसमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है। पहला देखिए, symplast is the system of adjacent cell wall, यानी कि ये जो सिम्प्लास्ट है वो इस पास स्थित कोशिका भित्तियों का तंत्र है, गलत है क्योंकि सिम्प्लास्ट की बात कर रखी है और सेल वॉल ये रॉन्ग हो गया क्योंकि सेल वॉल किसका पार्ट होता है, एपोप्लास्ट का पार्ट होता है। सेकंड देखिए, movement through the apoplast not correct, तो यानी कि हमें कौन सा देखना था जो सही नहीं है, तो करेक्ट आंसर क्या जाएगा, फर्स्ट जाएगा, सिम्प्लास्ट पास में स्थित कोशिका भित्ति का तंत्र है, ये रॉन्ग है, तो करेक्ट आंसर is first.
168, which one is not correct with respect to mycorrhiza, यानी कि कवक मूल के संदर्भ में एक सत्य नहीं है, बस उसको आपको चुनना है। तो देखिए fungi form a network around the young root and they penetrate the root cells. कवक तरुण मूल के चारों ओर जाल का निर्माण करता है और यह मूल कोशिकाओं को भेदता है। बिल्कुल यहाँ पर अगर हम देखें दो टाइप के माइकोराइजा होते हैं, एंडोमाइकोराइजा एंड एक्सोमाइकोराइजा। तो यहाँ पर ये रूट सेल्स को पेनिट्रेट कर रहा है या भेद रहा है, और ऐसी कंडीशन प्रेजेंट होती है किसमें, एंडोमाइकोराइजा में, जिसमें रूट सेल के अंदर सेल वॉल को भेदते हुए फंगल फिलामेंट इंटर कर जाते हैं और इसमें वेसिकल या अर्वस्क्यूल लाइक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करते हैं। इसके कारण ही जो एंडोमाइकोराइजा है उसका एक टाइप आता है V A M, vesicular arbuscular mycorrhiza. तो ये राइट स्टेटमेंट दे रखा है। सेकंड देखिए, it helps the plant to absorb water and minerals, बिल्कुल राइट है। ये जो कवक मूल है ये पादप के जल एवं खनिज अवशोषण में सहायता करता है। Root provide sugar and nitrogenous compound to the mycorrhiza, बिल्कुल राइट है, क्योंकि मूल से कवक को क्या मिलता है, शर्करा और नाइट्रोजन युक्त पदार्थ प्राप्त होते हैं। Pinus seed can germinate and establish without mycorrhiza, ये रॉन्ग है, क्योंकि आपको पता है पाइनस सीड और माइकोराइजा का जो रिलेशनशिप होता है वो कौन सा होता है, ऑब्लिगेट, और ऑब्लिगेट रिलेशनशिप के कारण पाइनस सीड बिना माइकोराइजा के कभी ग्रो नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ क्या बोल रहा है, कैन जर्मिनेट, तो ये कैसा हो गया, रॉन्ग। आंसर क्या जाएगा, 4। Next 169, arrange the following events in a correct order with respect to mass flow of phloem, यानी कि यहाँ मास फ्लोएम, जो मास फ्लो है फ्लोएम के अंदर उसके रिस्पेक्ट में करेक्ट ऑर्डर चूज करना है। तो इसमें अगर हम देखें सबसे पहला आएगा ये जो बी, तो पहले फूड मटेरियल सिंथेसाइज होगा लीफ के अंदर, फिर ये लीफ से कहाँ जाएगा, कंपेनियन सेल्स में, और कंपेनियन सेल्स से कहाँ जाएगा ये, सीव ट्यूब एलिमेंट में। सीव ट्यूब एलिमेंट में जैसे ही पहुंचेगा तो वाटर जाइलम से कहाँ जाएगा, सीव ट्यूब के अंदर, तो ये हो गया 4। और जैसे ही सीव ट्यूब के अंदर वाटर पहुंचेगा तो रूट सॉरी स्टेम में लीफ से फूड मटेरियल का ट्रांसलोकेशन होना स्टार्ट होगा, ये आया। तो इसका करेक्ट ऑर्डर क्या आएगा, B D C A E, B D C A और ई, फोर्थ आंसर आएगा इसका।
नेक्स्ट 170, इम्बाइबिशन कॉज, तो इम्बाइबिशन किसको कॉज करता है? तो देखिए increase in the volume of imbibant right है, बट नो प्रेशर डेवलप, ये रॉन्ग है। आपने पढ़ रखा है कि जैसे ही जो इम्बाइबेंट है यानी कि एक सॉलिड <clears throat> hydrophilic solid होता है, वो वाटर मॉलिक्यूल्स को क्या करता है, एड्जॉर्ब करता है। इसकी वजह से जो इम्बाइबेंट है उस इम्बाइबेंट का वॉल्यूम बढ़ता है और इससे एक प्रेशर जनरेट होता है जिसको हम बोलते हैं इम्बाइबिशनल प्रेशर। लेकिन यहाँ बोला है कि प्रेशर डेवलप नहीं होता, तो ये रॉन्ग हो गया। Decrease in the volume wrong है क्योंकि इंक्रीज होता है। No change in volume wrong है। Volume in imbibant increase and pressure develop, correct answer 4 जाएगा, यानी कि जो अंतः शोषक है उसका आयतन बढ़ता है और दाब का विकास भी होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, इम्बाइबिशनल प्रेशर। आंसर आएगा 4। नेक्स्ट 171, the table below shown, यहाँ आपको जो टाइप्स ऑफ, uh, ट्रांसपोर्ट है, simple diffusion, sorry simple diffusion, facilitated diffusion and active transport, इसके बीच में आपको एक कंपैरिजन या तुलना बता रखी है। तो इसके रिस्पेक्ट में आपको एक चूज करना है जो करेक्टली मैच है। पहला देखिए, need carrier protein, simple diffusion में कैरियर प्रोटीन रॉन्ग हो गया, यहाँ कोई भी कैरियर प्रोटीन यूज नहीं होती है, जबकि यहाँ क्या लिखा है, सरल विसरण में प्रोटीन का उपयोग होता है। दूसरा देखिए, uphill transport, no yes, facilitated diffusion में अपहिल ट्रांसपोर्ट नहीं होता, तो ये सेकंड भी यहाँ रॉन्ग हो गया। नेक्स्ट देखिए, ट्रांसपोर्ट सैचुरेशन, यहाँ पर ट्रांसपोर्ट सैचुरेशन सिंपल में नहीं होता लेकिन फैसिलिटेड और एक्टिव में होता है, लेकिन यहाँ पर ये मैचिंग गलत है। नीड एटीपी एनर्जी, तो एटीपी एनर्जी कहाँ यूज में आती है, ओनली एक्टिव ट्रांसपोर्ट में, जबकि simple diffusion and facilitated diffusion में नहीं। तो आप देख रहे हो कि ये जो पॉइंट है वो करेक्टली मैच है, तो ये जो आंसर है क्या आएगा, 4। Next 172, during osmosis water moves through a membrane. यहाँ अगर हम देखें वाटर ऑस्मोसिस में वाटर का मूवमेंट कहाँ से कहाँ की तरफ होता है, तो देखिए यहाँ पर low water potential to high water potential wrong है, high water to low water होता है। सेकंड देखिए, high solute concentration to low solute concentration, ये भी रॉन्ग है क्योंकि यहाँ पर जो हाई सॉल्यूट से लो सॉल्यूट कंसंट्रेशन की तरफ नहीं बल्कि लो से हाई की तरफ होता है। थर्ड देखिए, high osmotic potential to low osmotic potential, ये भी रॉन्ग है क्योंकि लो ऑस्मोटिक से हाई ऑस्मोटिक पोटेंशियल की तरफ होता है। Hypotonic solution to hypertonic solution, ये राइट है, ठीक है, यानी कि जहां पर सॉल्यूट कंसंट्रेशन कम होगी वहां से जहां सॉल्यूट कंसंट्रेशन ज्यादा होगी उस सॉल्यूशन की तरफ मूव करता है। तो अल्प परासरी विलयन से अति परासरी विलयन की तरफ ही मूवमेंट करेगा ऑस्मोसिस में।
Next, water potential is equal to, जल विभव बराबर होता है, सिंपल है, आपको पता है साई डब्ल्यू बराबर psi S plus psi P, तो जल विभव किसके बराबर होगा, psi S plus psi P के। Next, the pathway of water from soil up to the secondary xylem is, यानी कि मिट्टी से या मृदा से द्वितीयक जाइलम तक जल का जो परिवहन का पथ है वो क्या होगा। तो आपको पता है सॉइल मिट्टी, मिट्टी के बाद मूल रोम या रूट हेयर्स, रूट हेयर्स के बाद कॉर्टेक्स, एंडोडर्मिस, तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट। इसके बाद पेरिसाइकिल, प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम, तो फर्स्ट आंसर आएगा इसका मृदा, मृदा के बाद मूल रोम, मूल रोम के बाद बलकोट, अंतस्त्वचा, परिरम, protoxylem, metaxylem. Next 175, root pressure is maximum when, मूल दाब उच्चतम होगा जब। अब देखिए transpiration is low and absorption is high, बिल्कुल राइट है ये फर्स्ट आंसर। सेकंड देख लीजिए, ट्रांसपिरेशन इज हाई, गलत है, जब ट्रांसपिरेशन ज्यादा होगा तो यहाँ पर जो रूट प्रेशर है वो डेवलप नहीं हो पाएगा। Both transpiration and absorption is high, wrong है क्योंकि ट्रांसपिरेशन लो होना चाहिए। Both transpiration and absorption are low, लेकिन यहाँ पर एब्जॉर्प्शन ज्यादा होना चाहिए, तो इसीलिए करेक्ट आंसर जाएगा क्या, फर्स्ट। वाष्पोत्सर्जन कम हो लेकिन अवशोषण उच्च होना चाहिए। 175, when a plasmolysed cell is placed in water और हाइपोटोनिक सॉल्यूशन what happened, यानी कि एक जीव द्रव्य कुंचित कोशिका को कहाँ रखा जाता है, जल अथवा अल्प परासरी विलयन में रखा जाता है, तो इस केस में क्या होगा। तो मान लीजिए एक प्लाज्मोलाइज्ड सेल है, इस प्लाज्मोलाइज्ड सेल को हमने कहाँ रख दिया, एक हाइपोटोनिक सॉल्यूशन या फिर वाटर में रख दिया, तो ये क्या है, वाटर। तो इस केस में टीपी ऑफ सेल डिक्रीज गलत है, जैसे ही वाटर अंदर जाएगा तो इस केस में इस सेल का जो टीपी है वो इंक्रीज होगा, लेकिन यहाँ लिखा है डिक्रीज, तो ध्यान रखना कोशिका का टीपी बढ़ेगा। TP of cell becomes zero, zero हो जाएगा, ये कोई जरूरी नहीं है कि जीरो हो ही जाए। तो यहाँ पर थर्ड देखिए टीपी ऑफ सेल इंक्रीज, ये करेक्ट है, इसका सही आंसर जाएगा टीपी बढ़ेगा। Water potential of cell decrease wrong है, यानी कि जब वाटर अंदर जाएगा तो वाटर पोटेंशियल बढ़ेगा, तो इसलिए करेक्ट आंसर is third. 177, ये आपको एक डायग्राम शो कर रखा है और डायग्राम में ए बी सी के बारे में पूछा गया है। तो अगर हम ए की बात करें, ए किसको शो कर रखा है, यहाँ पर माइक्रोफाइब्रिल्स, जो सेल्यूलोज माइक्रोफाइब्रिल्स होते हैं, और बी को अगर हम देखें ये शो कर रखा है गार्ड सेल्स को, और अगर हम सी की बात करें, ये स्टोमेटल पोर या स्टोमेटल अपर्चर को शो कर रखा है, इसी को हम बोलते हैं पोर या अपर्चर। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें क्या पूछा है, ए माइक्रोफाइब्रिल, बी स्टोम, ए माइक्रो गार्ड सेल्स और सी, तो आंसर क्या आएगा, सेकंड। 178, the plants may face wilting due to the use of excess fertiliser because, यानी कि जब हम अत्यधिक उर्वरकों का यूज कर लेते हैं तो प्लांट विल्ट हो जाता है या सिकुड़ जाता है, मुरझा जाता है। क्यों? तो यहाँ पर देखिए, क्योंकि जब हम ज्यादा मात्रा में फर्टिलाइजर यूज करते हैं तो इस केस में बाहर जो सॉल्यूशन है उसकी कंसंट्रेशन ज्यादा हो जाती है। इस केस में प्लांट की जो रूट है उन रूट की सेल से वाटर कहाँ जाने लगता है, बाहर की तरफ। इस केस में यहाँ पर एग्जॉस्मोसिस होता है, यानी कि बाह्य परासरण, और इसके कारण पादप क्या हो जाता है, मुरझा जाता है। तो आंसर आएगा सेकंड, एग्जॉस्मोसिस या बाह्य परासरण। Next, which one of the following statement is correct, यानी कि निम्न में से कौन सा एक सही है। तो अगर हम डीपीडी के फॉर्मूले की बात करें तो आपको पता है DPD equal to OP minus TP. अब यहाँ टीपी नहीं दे रखा, लेकिन आपको पता है टीपी किसके बराबर होता है, डब्ल्यूपी के। तो इस केस में हम ये भी लिख सकते हैं ओपी माइनस डब्ल्यूपी। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या जाएगा, first. Next, what are the aquaporins that take part in facilitated diffusion, यानी कि एक्वापोरिन्स क्या हैं जो सुसाध्य विसरण प्रक्रिया में भाग लेती हैं। तो अगर हम जो एक्वापोरिन्स है उसकी बात करें तो एक्वापोरिन्स चैनल प्रोटीन होती है जो लार्ज पोर क्रिएट कर देती हैं मेम्ब्रेन में, और इन लार्ज पोर्स से होकर जो वाटर मॉलिक्यूल्स है उनका मूवमेंट हाई से low direction, high to low concentration की तरफ होता है। तो ध्यान रखना है क्या है, चैनल प्रोटीन्स होती हैं। तो करेक्ट आंसर इज थर्ड। ठीक है, तो ये सॉल्यूशन था। Thank you.